Lalu Yadav ने BJP की हार का कर दिया पूरा इंतजाम, फंस गए Modi. 2015 में जिस मुद्दे पर पलटा था चुनाव, वो लालू ने फिर आजमाया। पहले भागवत थे और अब pm modi के बयान करेंगे लालू का काम। लालू यादव की रणनीति ने BJP को चौंका दिया है। सिर्फ चौंकाया ही नहीं है, बल्कि हम ये भी कह सकते हैं कि BJP को बुरी तरह से डरा दिया है, क्योंकि लालू अब एक ही बयान पर सबसे ज्यादा जोर दे रहे हैं और वो है संविधान की रक्षा का, जिसने दलित, शोषित, पिछड़े और अल्पसंख्यकों को उनकी आवाज दी है। लालू की रणनीति साफ है, BJP को उसके ही बयानों में घेर लिया जाए। याद करें 2015 का बिहार का विधानसभा चुनाव। जब चुनाव शुरू हुआ तो सभी ये मानकर चल रहे थे कि BJP आसानी से विधानसभा चुनाव जीत जाएगी। जातिगत समीकरण के लिए BJP ने उपेंद्र कुशवाहा, रामविलास पासवान और जीतन राम मांझी को भी अपने पाले में कर लिया था। लेकिन तभी आरएसएस प्रमुख Mohan Bhagwat की एंट्री होती है। Mohan Bhagwat बिहार आए और उन्होंने आरक्षण को लेकर बड़ा बयान दे दिया। उन्होंने कहा कि आजादी के वक्त आरक्षण का प्रावधान किया गया था, लंबा वक्त हो गया, अब इसकी समीक्षा जरूरी है। भागवत के बयान को लालू यादव ने तुरंत ही लपक लिया और अपनी हर रैली में यह कहकर प्रचारित किया कि BJP और संघ आरक्षण को खत्म करना चाहते हैं। दांव काम कर गया और जब तक BJP संभलती, pm modi आरक्षण को लेकर बयान देते खेल पूरी तरह से पलट चुका था। जहां BJP पहले मजबूत दिखाई दे रही थी, वहां उसकी हालत खराब हो चुकी थी और जब चुनाव परिणाम आए तो वहां गठबंधन को दो तिहाई से भी ज्यादा सीटें मिली थी। महागठबंधन ने सरकार बना ली थी। 2015 में जो काम Mohan Bhagwat ने किया, इस बार वो काम pm modi और BJP नेताओं के बयानों ने कर दिया है। सबसे पहले pm modi ने दावा किया कि एनडीए इस बार 400 पार जाएगा, 400 से ज्यादा सीटें जीतेंगे। और इसके बाद BJP नेताओं ने 400 पार सीट क्यों जीतना जरूरी है, यह बताना भी शुरू कर दिया। सबसे पहले कर्नाटक से BJP सांसद अनंत कुमार हेगड़े का बयान सामने आया, जिसमें उन्होंने कहा कि संविधान बदलना है, इसलिए 400 सीटों की जरूरत है। BJP 400 पार जाएगी तो आसानी से संविधान बदला जा सकता है। इसके बाद अयोध्या से चुनाव लड़ रहे BJP उम्मीदवार लल्लू सिंह ने भी इसी बयान को दोहराया। उनका भी वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें लल्लू सिंह दावा कर रहे हैं कि 400 सीटें मिल जाएंगी तो संविधान बदलने का रास्ता साफ हो जाएगा। यानी pm modi का 400 पार का नारा और BJP नेताओं के बयानों ने अब लालू यादव को अपने मैदान में खेलने का मौका दे दिया है। और आरजेडी अध्यक्ष इसे भुनाने में भी जुट गए हैं। Lalu Prasad Yadav ने कहा कि BJP के नेता लगातार संविधान बदलने और समाप्त करने की बात कर रहे हैं। ऐसे लोगों के खिलाफ ना प्रधानमंत्री और ना BJP का शीर्ष नेता ही कोई कार्रवाई कर रहा है, उल्टे उन्हें चुनाव लड़वा रहे हैं। संविधान को बदलकर BJP इस देश से समता, स्वतंत्रता, बंधुत्व, सामाजिक न्याय और आरक्षण खत्म करना चाहती है। लोगों को आरएसएस और पूंजीपतियों का गुलाम बनाना इनका मकसद है। संविधान की ओर किसी ने आंख उठाकर भी देखा तो इस देश के दलित, पिछड़े और गरीब लोग मिलकर BJP नेताओं की आंख निकाल लेंगे।
लालू 2015 की तरह चुनाव प्रचार तो नहीं कर रहे, लेकिन पार्टी कार्यकर्ताओं की बैठकें जरूर ले रहे हैं। सोशल मीडिया पर भी लगातार उनकी वीडियो और पोस्ट वायरल हो रहे हैं, जिसमें वो संविधान बचाने के लिए बिहार के लोगों से वोट डालने की बात कह रहे हैं और इसका असर BJP नेताओं पर भी दिखाई दे रहा है। pm modi तो खुद ही कहने लगे हैं कि आज बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर भी आ जाएंगे तो भी वो अपना लिखा हुआ संविधान नहीं बदल पाएंगे। साफ है, pm modi को भी एहसास हो चुका है कि 400 पार का नारा अब उनके लिए ही मुसीबत बन चुका है। तो दूसरी तरफ लालू ने जो बिसात बिछाई है उसमें एनडीए का फंसना अब तय माना जा रहा है। चर्चा तो अब यहां तक होने लगी है कि बिहार में लोकसभा चुनाव के परिणाम 2015 के विधानसभा चुनाव की तरह आ सकते हैं, यानी एनडीए का बिहार में सफाया होता हुआ दिखाई दे रहा है। और कई चुनावी सर्वे इस बात की भविष्यवाणी भी करने लगे हैं कि महागठबंधन चुनाव में एनडीए पर बहुत भारी पड़ रहा है और इसी के चलते अब pm modi को भी सफाई देनी पड़ रही है कि BJP संविधान की रक्षा करेगी। लेकिन अब तीर कमान से निकल चुका है और दावा किया जा रहा है कि जिस तरह से 2015 में Mohan Bhagwat के बयान ने एनडीए के साथ खेल कर दिया था और महागठबंधन के पक्ष में लहर पैदा कर दी थी, वैसे ही इस बार pm modi का 400 पार का बयान और BJP नेताओं के संविधान बदलने के बयान ने बिहार में पूरा खेल ही बदल दिया है।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।